नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? Baatein Gazab Ki में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं 5 ऐसे जानवरों के बारे में जो बहुत ज्यादा रेयर हैं, बहुत ज्यादा दुर्लभ हैं। ये इतने ज्यादा दुर्लभ हैं कि आप इन्हें देखना तो छोड़िए, आपने इनके बारे में कभी सुना भी नहीं होगा। इनमें से कुछ जानवर तो विलुप्त होने की कगार पर हैं और बहुत कमी से दिखाई पड़ते हैं। तो अगर इनमें से कोई जानवर आपको कहीं दिखाई पड़ जाए तो आप अपने आप को बहुत ज्यादा खुशकिस्मत समझिए, क्योंकि ये हर किसी को दिखाई नहीं देते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि ये जानवर कौन से हैं तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप इस वीडियो के आखिर तक हमारे साथ बने रहें। और अगर वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये चैनल जरा नया है और हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है। मम्मी कसम बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं आपके लिए नए नए वीडियोस बनाने के लिए, तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो यार, please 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 please. Number 5, pangolin. आपने शायद इस जानवर का नाम पहले कभी नहीं सुना होगा और शायद ही आपने इसे कभी देखा होगा। इस जीव को कहा जाता है पैंगोलिन। पैंगोलिन्स बहुत छोटे से, क्यूट से, लगभग एक बिल्ली के आकार के जीव होते हैं जो कि एशिया और अफ्रीका के जंगलों में पाए जाते हैं। ये थोड़े शर्मीले स्वभाव के जानवर होते हैं और इसीलिए आमतौर पर रात में बाहर निकलना पसंद करते हैं। और अगर कभी इन्हें लगता है कि इनकी जान को कोई खतरा है तो ये अपनी बॉडी को सर्कल की शेप में कर्ल कर लेते हैं और सिमट कर अपने हार्ड सरफेस वाले कवर के अंदर छुप जाते हैं। और आपने चाहे इनके बारे में कभी ना सुना हो, लेकिन पैंगोलिन्स तस्करों में बहुत ज्यादा पॉपुलर है। पैंगोलिन्स की बहुत बड़े पैमाने पर तस्करी होती है। आंकड़े बताते हैं कि हर साल लगभग 1 लाख पैंगोलिन्स को उनकी खाल और उनके मीट के लिए पकड़ा जाता है और उनकी तस्करी की जाती है। चाइना, वियतनाम और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में पैंगोलिन का मांस बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है। इसके साथ ही पैंगोलिन की खाल का उपयोग दवाइयां बनाने में भी किया जाता है। तस्करी की इस समस्या के कारण पैंगोलिन विलुप्त होने की कगार पर है। Number 4, Javan rhinoceros. Javan rhinoceros एक प्रकार की राइनोसेरोस की प्रजाति है। आप इसे इंडियन राइनोसेरोस का एक करीबी रिश्तेदार समझिए जो कि साइज में जरा छोटा है। एक जमाने में जावन राइनोसेरोस की तादाद इंडोनेशिया और साउथ ईस्ट एशिया में बहुत ज्यादा हुआ करती थी, लेकिन आज के वक्त में इनकी संख्या घटते घटते सिर्फ 50 से 60 तक सिमट कर रह गई है। आज के समय में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड एनिमल्स की लिस्ट में शामिल हैं। तो आखिर ऐसा क्या हुआ कि इस जानवर की संख्या में इतनी भारी कमी आ गई? इस सवाल का जवाब है वियतनाम वॉर। जब वियतनाम की लड़ाई हुई तब जंगलों को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा। जंगल इस जानवर का घर हुआ करते थे। अब जब इसका घर ही नहीं बचा तो बेचारा जानवर कैसे बचता। और इतना ही नहीं, आज भी कई लोग बचे हुए राइनोसेरोस की तस्करी की फिराक में रहते हैं। अपने हॉर्न्स की वजह से ब्लैक मार्केट में इस जानवर की काफी डिमांड है। इस जानवर की संख्या में इतनी भारी कमी आना इस बात का सबूत है कि इंसान अपनी लड़ाई और अपने फायदे के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है। Number 3, red wolf. Grey wolf का कजिन है रेड वुल्फ। वैसे तो रेड वुल्फ केवल फ्लोरिडा में मिला करता था, लेकिन समय के साथ साथ ये नॉर्थ कैरोलिना में भी पाया जाने लगा है। रेड वुल्फ शर्मीले किस्म के जानवर होते हैं और ज्यादा बाहर नहीं निकलते हैं।
माना जाता है कि रेड वुल्फ काफी इंटेलिजेंट जानवर होते हैं, लेकिन ये इंटेलिजेंट जानवर भी आज के समय में क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट का हिस्सा है। यूं तो कई लोगों ने रेड वुल्फ को विलुप्त होने से बचाने के प्रयास किए हैं, लेकिन आज भी इनकी प्रजाति पर खतरा बरकरार है। ये प्रजाति इतनी ज्यादा खतरे में है कि 1980 में रेड वुल्फ का जंगलों में पाया जाना बिल्कुल खत्म हो गया था। ये जानवर जंगलों में मिलता ही नहीं था, लेकिन उसके बाद जिम्मेदार संस्थाओं ने इनकी संख्या को फिर से बढ़ाने का प्रयास किया। उनके प्रयासों का रिजल्ट ये रहा कि आज के समय में लगभग 207 रेड वुल्फ कैप्टिविटी में कंजर्वेशन के लिए रखे गए हैं। इसके साथ ही 100 रेड वुल्फ को जंगलों में भी छोड़ा गया है। ये सही है कि हम इनके नंबर्स को फिर से बढ़ाने में कामयाब हो गए, लेकिन आज भी इनकी प्रजाति को शिकारियों से खतरा है। नंबर टू, ओकापी। ओकापी इस दुनिया के सबसे ज्यादा दुर्लभ जानवरों में से एक है। कभी-कभी इन्हें फॉरेस्ट जिराफ या वन जिराफ भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ओकापी जिराफ की ही प्रजाति का एक जानवर है, लेकिन दिखने में ये बिल्कुल जिराफ जैसे नहीं दिखते हैं, बल्कि अपने पैरों के रंग के कारण ये एक जीब्रा जैसे दिखाई देते हैं और इनकी शारीरिक बनावट एक घोड़े के समान है। और हालांकि ये जानवर बहुत ज्यादा दुर्लभ है, लेकिन फिर भी इस अद्भुत जानवर का जिक्र इतिहास में भी कई मौकों पर मिलता है। प्राचीन मिस्र की दीवारों पर जो नक्काशी है उसमें इस तरह के जानवर का चित्र दिखाई देता है। बीसवीं शताब्दी से पहले यूरोप और एशिया में अफ्रीकन यूनिकॉर्न की कहानियां हुआ करती थी। वो कहानियां भी इसी जानवर की ओर इशारा करती है। वैज्ञानिकों का कहना है कि ये जानवर एक लिविंग फॉसिल है। Number one, angel shark. Angel shark भी इस दुनिया के सबसे ज्यादा दुर्लभ जीवों में से एक हैं। मछलियों की ये प्रजाति ब्लैक सी, मेडिटेरियन सी और नॉर्थ अटलांटिक समुद्र में पाई जाती है। इस मछली की खासियत ये है कि ये रेत के नीचे छुप सकती है। ये रेत के नीचे छुपकर दूसरी छोटी मछलियों और छोटे-छोटे समुद्री जीवों का इंतजार करती है और जब वो इसके इलाके में आ जाते हैं तो उन पर अटैक करके उन्हें अपना भोजन बना लेती है। एक जमाने में एंजल फिश की तादाद भी अच्छी खासी हुआ करती थी, लेकिन ओवर फिशिंग की समस्या के कारण इनकी संख्या में भी गिरावट आ चुकी है। कैनरी आइलैंड और सदर्न कैरेबियन के इलाकों में अब सिर्फ कुछ ही एंजल शार्क शेष है। तो दोस्तों, ये थे इस दुनिया के सबसे ज्यादा रेयर और सबसे ज्यादा दुर्लभ जानवर। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि इस दुनिया के सबसे ज्यादा अजीब और गरीब दिखने वाले जानवर कौन से हैं? अगर आप इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं या फिर आप हमारी वीडियो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिसे जानकर, सीखकर आप अपने दोस्तों को इम्प्रेस कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके हमें बताएं कि इन बेचारे जानवरों के साथ हम इंसानों ने जो सलूक किया है आप उसे सही मानते हैं या गलत। हमारे साथ बने रहने का शुक्रिया।